क्रिकेट में अंपायर की भूमिका सबसे अहम मानी जाती है। उनका एक गलत फैसला जीत हार के फैसले को बदल देता है। ऐसे में आईसीसी अंपायर का चयन करते वक्त बेहद सतर्कता बरतती है। क्रिकेट World Cup 2019 के शुरू होने में कुछ ही दिन बचे हैं। ऐसे में यह जानना जरूरी हो जाता है कि क्रिकेट के इस महासंग्राम में अंपायरिंग करने वाले अंपायर कौन-कौन हैं और उन्हें क्या सैलरी मिलती है। आईसीसी World Cup 2019 के लिए अंपायरों के पैनल में भारत से एक ही अंपायर है। टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी मैचों के अंपायर्स के लिए आईसीसी ने एक निर्धारित रकम रख रखा है। ये रकम सभी अंपायरों को मिलता है। इसके अलावा अंपायर्स के अनुभव और प्रदर्शन के आधार पर उनकी सैलरी तय की जाती है। हालांकि 2019 World Cup से पहले किसी भी अंपायर की सैलरी को आईसीसी ने जारी नहीं किया है। तो चलिए हम आपको बताते हैं कि आईसीसी World Cup में जिन अंपायरों को रखा गया है उनकी सैलरी कितनी है और वह किस देश से संबंध रखते हैं। पहले नंबर पर है अलीम डार। पाकिस्तान के लिए 17 फर्स्ट क्लास क्रिकेट खेलने वाले अलीम डार वर्तमान समय में क्रिकेट जगत के सबसे बड़े अंपायर माने जाते हैं। डार ने 31 साल की उम्र में वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में अंपायर के रूप में डेब्यू किया था, जो World Cup 2003, 2007 और 2011 समेत कई बड़े टूर्नामेंटों में अंपायरिंग कर चुके हैं। पाकिस्तान से आने वाले वो पहले अंपायर हैं जिन्हें एरिरेट्स एलीट अंपायरों की पैनल में रखा गया। डार को 2009 और 2010 में लगातार दो बार अंपायर ऑफ the year का भी खिताब मिल चुका है। तो चलिए हम आपको बता देते हैं कि अलीम डार की सैलरी कितनी है। अलीम डार को टेस्ट मैचों में अंपायरिंग के लिए करीब तीन हज़ार डॉलर, भारत के हिसाब से बात किया जाए दो लाख दस हज़ार आठ सौ चौहत्तर रुपये, टी ट्वेंटी मैचों में अंपायरिंग के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल मैच में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर मिलते हैं। इसके अलावा उन्हें सालाना पैंतालीस हज़ार डॉलर वेतन के रूप में भी दिए जाते हैं। दूसरे नंबर पर है नाइजेल लॉन्ग। दुनिया के सबसे महंगे और बेहतरीन अंपायरिंग करने वाले लोगों में नाइजेल लॉन्ग का नाम दूसरे नंबर पर आता है। जानकारी के मुताबिक नाइजेल लॉन्ग को टेस्ट के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर दिए जाते हैं। इसके अलावा उन्हें सालाना पैंतालीस हज़ार डॉलर वेतन के रूप में भी आईसीसी देती है। नाइजेल लॉन्ग अपने शुरुआती दिनों में बाएं हाथ के बल्लेबाज और ऑफ स्पिन गेंदबाजी करते थे। उन्होंने 2002 में अंपायरिंग की दुनिया में कदम रखा। उन्हें 2006 में आईसीसी के अंपायरों की एलीट पैनल में भी शामिल होने का मौका मिला। उन्होंने 2011 विश्व कप में भी अंपायरिंग की है।
तीसरे नंबर पर हैं पॉल रीफेल। पॉल रीफेल 1999 में क्रिकेट World Cup जीतने वाली ऑस्ट्रेलियाई टीम का हिस्सा थे। उन्होंने 2004-5 में अंपायरिंग की शुरुआत की। 2005-6 सत्र में उन्होंने cricket Australia national umpire panel में शामिल किया गया। इसके बाद फरवरी 2009 में वनडे इंटरनेशनल में अंपायरिंग की शुरुआत की। उन्हें भी आईसीसी की तरफ से टेस्ट मैचों के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे के लिए बाईस सौ डॉलर रुपए दिए जाते हैं। इसके अलावा उन्हें भी सालाना पैंतालीस हज़ार डॉलर वेतन के रूप में आईसीसी द्वारा भुगतान किया जाता है। चौथे नंबर पर हैं क्रिस गफाने। क्रिस गफाने का नाम दुनिया के बेहतरीन क्रिकेट अंपायरों में लिया जाता है। उन्होंने बतौर क्रिकेटर अपने कैरियर की शुरुआत की और फर्स्ट क्लास के तिरासी मैच खेले। इसके बाद उन्होंने 113 लिस्ट ए और ओटागो के लिए आठ टी ट्वेंटी मैच भी खेले। इसके बाद 2010 में उन्होंने अपने अंतर्राष्ट्रीय अंपायरिंग करियर की शुरुआत की। आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2015 में भी उनका नाम शामिल रहा। 2015 में उन्हें प्रमोशन भी मिला और उन्हें इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के अंपायरों के एलीट पैनल में शामिल कर लिया गया। उन्हें टेस्ट मैचों में अंपायरिंग के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों में अंपायरिंग के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे में बाईस सौ डॉलर रुपए मिलते हैं। इसके अलावा उन्हें भी सालाना पैंतालीस हज़ार डॉलर वेतन के रूप में दिए जाते हैं। पाँचवें नंबर पर हैं इयान गूल्ड। इंग्लैंड के पूर्व क्रिकेटर और अंपायर इयान गूल्ड ने आईसीसी World Cup उन्नीस सौ तिरासी में एक विकेट कीपर के रूप में खेला। यह टूर्नामेंट उनके जीवन का अंतिम टूर्नामेंट था। इसमें उन्होंने 12 क्रिकेटरों को पवेलियन का रास्ता दिखाया। उन्होंने सुनील गावस्कर, जावेद मियांदाद और रंजन मदुगले को भी आउट किया। इसके बाद उन्होंने आईसीसी World Cup 2007 के तीन मैचों में अंपायरिंग की और आईसीसी World Cup 2011 फाइनल में टीवी अंपायर थे। इयान गूल्ड एक बेहतरीन फुटबॉलर भी रहे हैं। उन्होंने स्लू टाउन और आर्सेनल के लिए गोलकीपर के रूप में फुटबॉल भी खेला। आईसीसी की एलीट पैनल में शामिल इयान गूल्ड को बाकी अंपायरों की तरह ही आईसीसी की तरफ से टेस्ट मैच के लिए तीन हज़ार, टी ट्वेंटी के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर रुपए मिलते हैं। इसके अलावा उन्हें भी सालाना वेतन के तौर पर पैंतीस हज़ार डॉलर ही दिए जाते हैं। छठे नंबर पर हैं कुमार धर्मसेना। श्रीलंका के पूर्व क्रिकेटर और आईसीसी के एलीट पैनल में शुमार कुमार धर्मसेना ने अंपायरिंग की शुरुआत 2009 में की। धर्मसेना न केवल बेहतरीन अंपायर हैं बल्कि उन्हें सबसे अम्पी, सबसे अमीर अंपायरों में भी शामिल हैं। उन्हें आईसीसी की तरफ से सालाना चौबीस लाख साठ हज़ार रुपये का वेतन मिलता है। इसके अलावा उन्हें आईसीसी की तरफ से टेस्ट के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस बाईस सौ डॉलर दिया जाता है।
सातवें नंबर पर हैं रिचर्ड इलिंगवर्थ। वोस्टरशायर, डर्बीशायर और नेटाल के लिए घरेलू क्रिकेट खेलने वाले रिचर्ड इलिंगवर्थ को 2006 में ईसीबी इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने अंपायरों की सूची में शामिल किया। इसके बाद नवंबर 2009 में उन्हें प्रमोशन मिला और वो आईसीसी की इंटरनेशनल पैनल में शामिल हो गए। 2013 में उन्हें आईसीसी के एलिट पैनल में जगह मिली। आईसीसी 2019 World Cup के 12 अंपायरों में उनका नाम भी शामिल है। उन्हें आईसीसी की तरफ से सालाना चौबीस लाख साठ हज़ार रुपये का वेतन मिलता है। इसके अलावा उन्हें आईसीसी टेस्ट के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर का भुगतान करती है। आठवें नंबर पर हैं रिचर्ड कैटलब्रो। रिचर्ड कैटलब्रो ने यॉर्कशायर और मिडलसेक्स के लिए 33 क्रिकेट मैच खेले हैं। उन्होंने सात अर्धशतक और एक शतक भी बनाया है, लेकिन अपनी इस पारी को वो आगे जारी नहीं रख सके और अंपायरिंग की दुनिया में जाने का मन बना लिया। इंग्लैंड क्रिकेट बोर्ड ने उन्हें 2006 में अंपायरों की सूची में शामिल किया। वह आईसीसी क्रिकेट विश्व कप 2011 में अंपायरों में से एक थे। मई 2011 में उन्हें अंपायर्स के एलीट पैनल में शामिल किया गया। कैटलब्रो को सालाना चौबीस लाख साठ हज़ार रुपये का वेतन मिलता है। इसके अलावा उन्हें आईसीसी टेस्ट के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर का भुगतान करती है। नौवें नंबर पर हैं ब्रूस ऑक्सेनफोर्ड। मई 1960 में जन्म लेने वाले ऑस्ट्रेलियाई अंपायर ब्रूस ऑक्सेनफोर्ड दुनिया के सबसे ज़्यादा महंगे अंपायर्स में शामिल हैं। ब्रूस ऑक्सेनफोर्ड ने उन्नीस सौ इक्यानवे तिरानवे तक आठ फर्स्ट क्लास मैच खेला। इसके बाद नवंबर 2001 में अंपायरिंग की दुनिया में कदम रखा। आईसीसी अंपायर्स के एलिट पैनल में शामिल ब्रूस को आईसीसी की तरफ से सालाना चौबीस लाख साठ हज़ार रुपये का वेतन मिलता है। इसके अलावा उन्हें आईसीसी टेस्ट के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर का भुगतान करती है। दसवें पायदान पर हैं रॉड टकर। रॉड टकर दुनिया के बेहतरीन अंपायरों में से एक हैं। उन्होंने न्यू साउथ वेल्स और तस्मानिया के लिए घरेलू क्रिकेट भी खेला है। क्रिकेट कैरियर समाप्त होने के बाद उन्होंने अंपायरिंग की ओर रुख किया और 2010 में अंपायरों के आईसीसी एमिरेट्स इंटरनेशनल पैनल में पदोन्नत हुए। उन्होंने 2009 में ऑस्ट्रेलिया में टी ट्वेंटी और वनडे क्रिकेट बतौर अंपायर कैरियर की शुरुआत की। आईसीसी World Cup T twenty 2009 और 2010 के साथ ही आईसीसी क्रिकेट World Cup 2011 में भी बेहतरीन अंपायरिंग के लिए उन्हें सम्मानित किया गया। बाकी अंपायरों की तरह भी उन्हें आईसीसी की तरफ से टेस्ट मैचों के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर रुपए सैलरी मिलती है। इसके अलावा उन्हें सालाना वेतन के तौर पर पैंतीस हज़ार डॉलर करीब चौबीस लाख साठ हज़ार रुपये भुगतान किए जाते हैं।
ग्यारहवें नंबर पर हैं मराइस इरास्मस। दक्षिण अफ्रीकी अंपायर मराइस इरास्मस को दुनिया के सबसे बेहतरीन अंपायरों में से गिना जाता है। यही वजह है कि आईसीसी ने उन्हें 2019 World Cup में अंपायरिंग के लिए चुना है। मराइस ने 1988 से लेकर उन्नीस सौ छियानवे के बीच तिरपन फर्स्ट क्लास क्रिकेट मैचों में हाथ आजमाए। इसके बाद अगस्त 2008 में उन्हें आईसीसी के एलीट पैनल में शामिल किया गया। 2010 में उनकी बेहतरीन अंपायरिंग को देखते हुए आईसीसी ने उन्हें प्रमोशन भी दे दिया। एक अंपायर के रूप में उनका टी ट्वेंटी इंटरनेशनल 2006 में डेब्यू हुआ। उन्होंने आईसीसी वर्ल्ड टी ट्वेंटी 2009 और 2010 में के अलावा आईसीसी क्रिकेट World Cup 2011 में भी अंपायरिंग की। आईसीसी की तरफ से मराइस को टेस्ट मैचों के लिए उतना ही यानी तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर का भुगतान किया जाता है। इसके साथ ही उन्हें सालाना पैंतीस हज़ार डॉलर वेतन के रूप में भी आईसीसी द्वारा दिया जाता है। बारहवें नंबर पर हैं सुंदरम रवि। क्रिकेट World Cup 2019 के 12 एलिट अंपायरों में शामिल एकमात्र भारतीय अंपायर का नाम सुंदरम रवि है। सुंदरम रवि ने अक्टूबर 2011 में भारत और इंग्लैंड के बीच खेले गए टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच से अंपायरिंग करियर की शुरुआत की। इसके बाद उनके प्रदर्शन को देखते हुए उन्हें जून 2015 में एलीट पैनल में शामिल कर लिया गया। आईसीसी के एलीट पैनल का हिस्सा बनने वाले वो एम वेंकट राघवन के बाद दूसरे भारतीय हैं। सुंदरम रवि को आईसीसी की तरफ से सालाना पैंतीस हज़ार डॉलर यानी चौबीस लाख साठ हज़ार रुपये का वेतन मिलता है। इसके अलावा उन्हें आईसीसी टेस्ट मैचों के लिए तीन हज़ार डॉलर, टी ट्वेंटी मैचों के लिए एक हज़ार डॉलर और वनडे इंटरनेशनल मैचों में अंपायरिंग के लिए बाईस सौ डॉलर का भुगतान किया जाता है। ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा।